हे दोस्तो डिया गुरुजी योट्यूब चैनल पर आपका बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तो अब आप हमको अनेकेडमी पर भी फॉलो कर सकते हैं अगर आप किसी भी गॉर्मेंट जोब की तयारी कर रहे हैं वहां पर आप जाके हमको फॉलो कर सकते हो धन्यबाद आज है 11 सिजंबर और आज की टॉप 20 रेजिनिंग के क्वेशन में आप सब का बहुत-बहुत स्वागत है तो दुस्तो मैं आरे इन जैस्वाल आप सब के लिए पर डे ऐसे लेकर आता हूं क्वेशन तो यहां पर टॉप 20 जो है यह पार्ट 3 है इसके पहले मैंने रेनिंग के बहुत सारे प्रेक्टिस करवाया है पर यह जो टॉप 20 से उसका पार्ट 3 है जो कि मैं अभी 2-3 दिन से अफलोड कर रहा हूं तो अगर आपने पार्ट 1 पार्ट 2 नहीं देखा है तो दिस्क्रिशन बॉक्स में उसका लिंक मिल जाएगा इसके लावा डिस्क्रिशन बॉक्स में टेलीक्राम ग्रूप का लिंक मिलेगा वहां पर जुड़ करके इनका प कॉस्णा करते हुए पहला क्यों अ है का जनंदिन कrak Center अंद्रा अगेस को हुआ त उसी वर्स अनिका का जनहर्आ करना कि सकता कि किस दिन होगा तो हमें पुशाम को बता है उसी वर्सना तो मुझे कर बिला क्या मतलब में है चार जुलाई को पंस थिना वह अर पंदरा अगर अगर हम बात करें अगस्त में तो अगस्त में पुराम को 15 दिन चाहिए तो 27 और 15 जब जोड़ेंगे तो कितना जाएगा 42 आजाएगा 42 आने का मतलब क्या है कि इनमें हम एक्ष्ट्रा डे यानि कि बिसम दिन या अत्रिक्त दिन निकालेंगे तो 42 को साथ से भाग दीजिए साथ चक 42 जीरो आगया ना जीरो से इस आने का मतलब क्या है कि कोई भी दिन अत्रिक्त नहीं आया तो जो दिन था वही दिन हो जाएगा तो जो दिन मंगलवार था वही मंगलवार 15 अगस को ही पढ़ जाएगा तो यानि कि इसका option D यानि की Tuesday बिलकुल correct हो जाएगा समझ गे दोस्तों अगला है बहुत ही प्यारा question है लिप्स का संबंध है smile यानि की ओठ मुस्कुराने के लिए होते हैं तो आइस किससे संबंध है तो आइस क्या है विंग मतलब होता है आख मारना तो आइस क्या हो जाएगा विंग क्यानि की बिलकुल इसका correct हो जाएगा समझ गे दोस्तों चले आते हैं अगले question पर question number 3 है e h j k n p तो s v x का संबंध किससे होगा तो देखिए e है h है मैं थोड़ा सा इसको छोटा कर लेता हूं बहुत ज्यादा बड़ा है चलिए यहां आगया correct तो e है h है j है और अगर देखा जाए e और k में e का code होता है 5 और k का वाईस च्रहता है हमारा भाइस बाइस च्रहर मतलब होता है चलिक के बाद दू하겠습니다 तो आधी इसी तरह सट्था है एक सब्सक्राइब इसका लोड़ें गेंगे तो एक सी में चलिडिक आजएगा एक समें से बेट या जाएगा अगला है 357 का संबंध है 714 से 368 का संबंध किस से होगा तो देखिए कुछ इसमें खास नहीं करना है बहुत ही सिंपल कोईशन है 357 गुड़े 2 करो कितना आ जाएगा 714 भाई गुड़ा करके देख लो इसी तरह 468 गुड़े 2 करेंगे कितना जाएगा 400 गुड़े 2, 2, 8, 16, 2, 6, 12, 12, 12, 13, 24, 8, 1, 9, 936 आने की आप्सन नमबर C 936 इसका बिलकुल करेक्ट आप्सन हो जाएगा समझ गे दोस्तों अगले कोईशन पर आते हैं विस्म अच्छर चुनिए 5 से 6 के लिए निर्जेस दिया गया है विस्म अच्छर चुनिए तो XWV है, RQP है, HFE है और MLK है तो इसमें हमको विसम अच्छर चुनना है तो देखिए, WV मतलब यहाँ प्लस एक हो रहा है और XW माइनस एक हो रहा है पहले माइनस एक, फिर UVW होता है तो VWX इस तरह आप इसको याद कर सकते हैं कि माइनस एक हो रहा है, देखिए, X में से गटाएंग, W आजाएगा और W में से गटाएंग, क्या जाएगा, V आजाएगा भाई, VWX अभी तो हुआ, इस तरह यहाँ भी है PQR, पताब उल्टा लिखा गया है और EF, G होना चाहिए था, यहाँ पर क्या है, EF, H है तो यहाँ पर यह वाला क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा इस तरह के लिएम यहाँ पर देख लीजे सम्में एक एक अंतर है, उल्टा करके लिखा गया यहाँ पर तो F और H में दो कांतर आ गया इसलिए Option C इसमें भी सम्म हो जाएगा, समझ गये दोस्तो, अगला है 23, 29, 37, 33, 29, 29, 37, 33, अगर हम 23 की बात करें, 29 की बात करें, 37 की बात करें, तो यह तीनों हमारी अभाजी संख्या है है वाज संख्या, जो किसी इस से नहीं करती है, अपना ऊर्रे को छोड़ी जě धने करती है, अभाजी होती है जब कि जो 33 है, वो यह भाज संख्या है, 3 से कट रहा है, 11 से कट रहा है 13 से कट रहा है, तो यह भाजी संख्या है इसमें Option D भी सम हो जाएगा Q7 दोस्तो F I M P T तो आगे क्या होगा तो चलिए देख लेते हैं पहले code लिखने सबका F का code होता है हमारा E F यानि की 6 I का code 9 M का code हमारा होता है M का code 13 P का code 16 फिर T का code कितना होता है T का होता है 20 तो इससे मतलब आगे क्या आएगा तो 6 3 9 प्लस 3 हुआ फिर 9 4 13 प्लस 4 हुआ प्लस 3 हुआ तो प्लस 3 प्लस 4 प्लस 3 प्लस 3 प्लस 4 यानि की प्लस 3 होगा तो 20 और 3 कितना होता है 23 और 23 किसका code होता है वही W का यानि की option number first इसका W विल्कुल correct हो जाएगा समझगे दोस्तों आते है question number 8 पे 72 है फिर 6 6 5 प्लस 5 प्लस 5 है फिर 53 प्लस 1 है फिर 46 प्लस 8 है तो यहां पर देखा जाए तो 72 और इसमें कितने का अंतर है अगर 72 में से minus 6.3 कर दें तो 65 दस्लस 7 आ जाएगा कितना कि हमने minus 6.3 किया तो क्या गया 65 दस्लस 7 में से क्या घठाएगे तो बात में देखें पहले इसमें कितने कंतर है तो 53 दस्लस 1 में से भी अगर कितना कर दें minus 6.3 कर दें देखो six point three कर दो 11 दिन ग्याट और 12 दिए चे गया 6 यह यह बड़ा जाएगा तो यहां पर भी गट आएक न दूस्ट बानाव से call दो फोर फॉर्वी पंडव यूपिव SH आजाएक है नो और यहां पी आजाएका पांच आजाएका तो 69 आजाएगा 6 नम्बर इसका बिलकुल किरेक्ट हो जाएगा समझ गए दोस्तों Q9 पे आते हैं बहुत ही आसान है निमने बिकल्पों में से वो बिकल्प चुने जो निमने सब्दों का प्रियोग करके नहीं बनाया जा सकता है Symbolic Symbolic B-O-L-I-C तो देखे B-O-L-I-C है तो देखे B भी है लेकिन नहीं बनाया सकता है तो यहाँ पर देखे ध्यास देखेंगे तो पहला ही Optionizing सही हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर A जो है कहीं पूरे Symbolic में नहीं आया है लेकिन यहाँ पर देखे A word आग A जो है Letter आ गया है तो यानि पी Basic ऐसा word है नहीं बनाया सकता है सिमली देखे Smiley देखे S M I E L Y S B है M है I B है L B है Y B है इसी तरह Climb में भी देखे C L I M B Climb भी है College भी मिल जाएगा आपको समझे Question No.10 पर आते है Question No.10 है 25 इसार 5 बराबर 56 बताना है मतलब बताना है कि क्या हम बना सकते है तो देखे इसमें जो तरीका लगाए गया है Basically Actually मैं माफ कीजेगा मैंने Question को थोड़ा सा Wrong Note कर लिया है तो यहाँ पर मैं आपको यहाँ पर Question करेट कर दे रहा हूं तो यहाँ पर Question सब लोग कर लेना है यहाँ पर तो यहाँ पर इसको जब solve करेंगे तो देखे क्या ट्रीक लगा है यहाँ पर देखे तो पर जोड़े कितना हो जाता है 28 28 गुडे 2 कर दो कितना आजाएगा 56 आजाएगा आजाएगा ना इसी तरह 7 और 6 जोड़ो कितना होता है तेरा गुडे 2 कर तो क्या आजाएगा 26 आजाएगा ना इसी तरह 5 और 2 जोड़ो कितना होता है 14 तो यानि कि यहाँ पर भी 7 और 5 12 और 12 दोना 24 यानि कि option 20 का 24 हो जाएगा टेंसन मतलो जो भी आपको PDF मिलेगा उसमें यहाँ पर 23 ही लिखा होगा दिक्कत की बात नहीं है तो यहाँ पर 24 समझ में आगया होगा कैसे होगा तो यहाँ पर करेट कर लेजा यहाँ पर 23 होगा 23 question number 11 पर आते हैं कथन है सभी गेहूं अनाज है सभी कुछ गेहूं आटा है कथन क्या गह रहा है सभी गेहूं अनाज है सभी गेहूं अनाज है और कुछ गेहूं आटा है तो कुछ गेहूं हमारा क्या हो जाएगा आटा आटा को वीट माल लेते हैं चलो जो भी मालते हैं तो ऐस तरह कुछ वीगा बनेगा तो कुछ अनाज आटा है तो यह हमारा अनाज है कुछ अनाज क्या आटा है तो भाई जब सभी गेहूं अनाज है तो क्या कुछ अनाज आटा हो सकता है जी हाँ बिल्कुल हो सकता है बिल्कुल करेक्ट है अगर हम बात करें कुछ आटा गेहूं है कुछ आटा जो आटा कहां पर हमारा है आटा ये डबलू वाला है कुछ आट भी गिहूं होगा यानि कि दोनों निसकर्स हमारे बिल्कुल सही है तो यहां पर जो option number 3 है देखें दोनों जो निसकर्स हैं वो बिल्कुल सही है तो option 3 बिल्कुल सही हो जाएगा समझें दोस्तों चलिए आते हैं अगला question 12 पर आते हैं छाता का संबंद वर्सा से है तो इसमें क्या गड़ना पहले तो गिनना है कितने है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो तस ग्यारा बारा तेरह 14 15 16 17 18 19 20 20 है यानि कि हम इनको चार चार में तोड़ सकते है चार पंचे 20 तो एक दो तीन चार तोड़ दिया हमने फिर एक दो तीन चार तोड़ दिया हमने फिर एक दो तीन चार फिर एक दो तीन फिर एक दो तीन चार फिर एक दो तीन चार फिर एक दो तीन चार हो गया ना भई देखे ए है सी है ए है तो किसी के कमी दिख रहे है यहाँ पर बी की यहाँ पर क्या हो जाएगा पहला अपसर हो जाएगा बी फिर देखें A है B है A है क्या कमी है भाई A है B है देखो A B C A A B C यह सब में चल लाए ना तो यहां पर C आ जाएगा यहां पर क्या हो जाएगा C यहां पर हो जाएगा B इसी तरह यहां पर A की कमी है तो यहां पर A हो जाएगा यहाँ पर देखा जाए A, B फिर से C की कमी है तो यहाँ C हो जाएगा तो यहाँ पर देखा जाए तो A की कमी है और C की कमी है तो A और C हो जाएगा तो B, C, A, C, A, C देखे B, C, A और C, A, C आएगा तो देख लेते कौन सा option है B, C, A, C, A, C यानि कि option B इसका बिल्कुल correct option हो जाएगा समझ कि I hope आपको समझ में आ गया होगा बहुत आसान होता है तो यहाँ पर option B जो है B, C, A, C, A, C बिल्कुल correct हो जाएगा question number 14 है 28, 30, 36, 28 है 30 है, 36 है, 48 है question mark है 98, 240 तो यहाँ पर क्या होगा तो देखिए ध्यान से देखिए इस question को 28 और 2 कितना हो रहा है देखिए 28 और 2 कितना हो रहा है यहाँ पर 28, 2, 30 30 और 6, 36 2, 6, 36 और कितना हो जाएगा 12 फिर 12 फिर यहाँ पर पता नहीं क्या होगा फिर 98, 240 की बात करें तो 98, 240 में कितने कंतर है 98, 200 यानि कि 42 कांतर है तो यहाँ पर देखा जाए तो इसमें 4 बढ़ गया और इन दोनों में 6 बढ़ गया यानि कि यहाँ पर क्या बढ़ेगा 8 बढ़ना चाहिए तो 12 और 8 कितना होगा 20, तो 48 और 20 कितना हो जाएगा 48, 20 होता है हमारा 68, यहाँ पर 68 करेंगे तो यहाँ पर माफ किजिएगा यहाँ पर 4, 6, फिर 8 यानि कि यहाँ पर 20 फिर यहाँ पर हो जाएगा 68, तो देखिए बिल्कुल करेक्ट आरा 20, 68 और 68 और 30 कितना होता है 20 कितना होता, 98 पर होता है यानि कि यह विल्कुल करेक्ट है तो यहाँ पर कितना इंसर हो जाएगा 68 आना चाहिए आई होप समझ में आगा और फिर से रिपीट कर देता हूं 2, 6, 12, 20 और ऐसे अंतर चला था तो दीखी 2, 6 में 4 का अंतर है 6 और 12 में 6 का अंतर है और 12 और 20 में 8 का अंतर होगा करम के अंसर साही करम होगा तो पहले देखले से हैं क्लाइम थे क्लाव्ड है चैबल है कैणल है कैप्रिकॉन हाँ यहाँ पर केबल पहले आजाएगा तीन नभर केबल के बाद से छाया दो कैणल आएगा डे Kalない के बाद सी हो गया सी ए अन हो गया फिर C L तो C L और Capricorn में C A P है न तो पहले तो C A C A और ये C A मतलब तीसरा चौथा पाँचवा फिर क्या आएगा C A वाले खतम होगी अब Clam फिर Cloud तो तीसरा चौथा पाँचवा तीन चार पाँच एक दो तीन चार पाँच एक दो कौन सा रहा भी तीन चार पाँच एक दो Option B आ रहा है यानि कि Option B इसका बिल्कुल Correct हो जाए दोस्तो Question No.16 है तो यहाँ पर कुछ Coding करनी है उनने इस प्लस दो गुड़े दो प्लस तीन तो यह आसान question हो सकता है तो यह आपका पहला homework होता है Comment करके बताना इसमें Answer सही क्या हो सकता यह तो Question No.16 आपका पहला homework होता है To question देख लीज़े Note कर लीजे को comment करके बताई इसमें क्या हो सकता है चलिए बढ़ते है Question No.17 की तरफ तो कोईशन नमर 17 है निव्ण में विसम संख्या यूग में चुने विसम संख्या यूग में कुनना है तो 144 के साथ क्या है 37 है तो 1444 माफ किजिएगा 1444 का अगर हम वर्गमूल निकाले तो आता है 38 और 31 का हमने लिख दिया 37 तो बाइस तो नो किसका वर्गमुल होता है वाइस सुनो होता है जादा कैसे लिख दिया इसी दा साठचा और आसी जो है वह मारा i88 से कम कया i7 लिख दिया यहाँ पर थाधार्ग होना चाहिए था लेकिन क्या लिखा गया रिखा यानि कि option B क्या हो जाएगा बिसम संख्या यूम हो जाएगा question number 18 है दोस्तों देखिए यह है यह है यह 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 तीन पासे है इसमें डॉलर के बिपरित बताना है तो यहां पर यहां के स्थान पी यह हमने बना दिया है बाहर कि कुछिए आप पासे है यहां यह बंबन तो सलें यहां पर दो आप top 4 है को यह यहां इंथा लिह ने क्कशन भी कर दे इसमें एक बताना है तो क्लॉक्वाइस थे खंडऊ तो पहले यह ऐगा सिर्मार बेद्द तो पहले एक पर सब्सक्राइब एक प्रॉटाइब उन WIN निया और इसेवल आंगी सब्सक्राइब iN टीनोर्म ऐसे इसक्वड़ोंगी आकूंसender सब्सक्राइब जोब ढर्व Albert कांतो भी आता हम को छेक्त लोग कांतो था देसे ब्लड पर आप तो यह जो बीच वाला आता है वो स्रीव एक विसे पढ़ने वाले होते हैं यानि कि अगर पूछा होता एक विसे पढ़ने वाले कितने हैं तो हम सीधे-से 17 पर टिक कर देते 17 हमारा आयन तो जाता है दो विसे मतलब यह होता है जो यह भाग है देखिए ध्यान से अभी मैं इ केवल जो डो विसे पढ़ते हैं तो देहां से जाएगा बारा छे ठार। आरड पार वहाँ पर लिखा उसमें question कुछ इसी तरह था तो यहाँ पर भी question में केवल लग गया है तो केवल लग गया तो इस 17 को हम add नहीं करेंगे अगला question है बीसवा यह आपका दूसरा homework है और इस तरह question में करवा चुका हूँ तो यह देख लीजिए अच्छे से figure को ध्यान से देख लीजिए और यहाँ पर आपको बताना है कितने त्रिभूज हैं ट्राइंगल कितने हैं 32, 34, 37, 40 तो आज आपके दो homework होगे एक को कोडिंग डिकोडिंग वाला यह बीस वाला तो आपको comment करके बताना है और अगले session से मैं अगले प्रेक्टिसेट जुका लाएगा मैं पूरी कोशिस करूंगा कि जो homework देता हूँ करवा यूपी जीके दिखे कल में भूल गया था पर आज आएगा कोई दिक्कत नहीं है तो साथ बजे यूपी जीके आपको मिलेगा और हिंदी भी आपको मिल जाएगा अभी दो भार मतलब तीन चार बजे के करीब आपको हिंदी का प्रेक्टिसेट मिल जाएगा और साथ बजे करीब आपको यूपी का जी के मिल जाएगा तो टाइमिंग आप लोगो क्लियर हो गई होगी रेजनिंग सुबा दो पहर या सांथ पर आपको हिंदी और आखरी में आपको यूपी जी के तो यह मिलती रहेगी और उसके बाद रात को नौ या दस बजे हपते में तीन दिन आप लोग चैनल पर नोटिफिकेशन जाए या ना जाए आगे जुड़ जाया करो बस यही चाहता हूं कि आपका जो यूपी ट्रिपेल सी वीडियो का फॉर्म है आपने जो भरा है वो आपका क्लियर हो जाए बस उननी सो तिरपन पोश्ट है तो कम से कम हमारे चैनल से सब तो दोसों लोग तो जाने ही जाने चाहिए वहाँ पर सेलेक्टेट तो बस यार आज के इस वीडियो में स्रीव इतना ही अभी के लिए बब बाए टेक केर जैहिन जै भारत